भारत के अंडर-19 क्रिकेटर ने 18 महिने के भीतर भारत की टीम से खेलने का किया दावार नमस्कार मैं हूं सुनीता और आप देख रहें D&P स्पोर्ट्स भारत में वेस्टंडीस में खेले गए अंडर-19 विशुकप में जीत हासिल कर लिया और पांच में बार ही टाइटल अपने नाम किया है और अब इस युवा बल्लेबाज ने अपने लक्ष भी तैय कर ली है यह उश्का कहना है कि वे अगले 18 महिने में भाती टीम के लिए खेलना चाहते है इस समय तो वैसे अगर बात करें तो ये बल्लेबाज फ्लाइट पकड़ने में ही व्यस्त है विस्त इंडी से लाटनी के बाद भारत की 19 टीम एहमदबाद गई जहां इस टीम का सम्मान किया गया टीम चार फ्लाइट पकड़कर यहां पहुँची थी इस दौरान वे सर्फ 30 मिनट ही अपने मादा पिता से मिल पाए दिल्ली में आने के बाद वे सीधे बाल भवन गए जहां उन लोगों से मिले जिनकी वज़े से वो यहां तक पहुचे इसके दो घंटे बाद ही उन्हें को हाटी के फ्लाइट पकड़नी थी जहां उन्हें दिल्ली की रंजी टीम से जुड़ना है भारत को जूनियर विशुकप विजेता बनाने के बाद यश को अच्छे से सोरे का मौका भी नहीं मिला है लेकिन यश को इससे कोई शिकायत नहीं है क्योंकि वे जानते हैं कि एक पेशेवर क्रिकेटर के तार पर ये शुड़वाद भर है यश ने कहा है कि मैं बीते कुछ दिनों से मुश्किल से ही सो पाया हूँ लेकिन ये ऐसी चीज नहीं है जिसको लेकर मैं शिकायत कर सकूँ मैंने अभी तक जो किया है वो हो चुका मुझे अब इस बात पर ध्धान देना है कि मैं आगे फ्यूचर में क्या करना चाहता हूँ उन्होंने कहा कि उनका अगला लक्ष 18 महीने में टीम इंडिया के लिए खेलना है लेकिन अगर मैं 18 महीनों में नहीं कर पाया तो मैं तब तक महिनत करता रहूंगा जब तक मैं अपना लक्ष हासल ना कर लूँ आपको बता दें कि यश धूल से पहले भी दिल्ली के विराट कोली 2008 में उन्मुक चंद 2012 में भारत को अंडर 19 विशुकप में विजेता बना चुके हैं दोनों का करियर काफी अलग है विराट कोली आज के समय में दुनिया के महानतम बल्लेवाजों में गिने जाते हैं लेकिन उन्मुक चंद उम्मीदों के भारतरे दब गए यश से जब पूछा गया कि क्या उन्हें भी असफलता का डर है तो उन्हें कहा कि आपने जो नाम ये हैं मैं उस लाइन के बारे में नहीं सोच रहा हूँ मैं बहुत चांत रहने माला हूँ विनम्र रहने माला हूँ विश के बारे में जदा सोचना नहीं चाहता यश ने कहा कि विराट भाई ने मुझसे अपना 2008 के 2019 विशुकप के बाद का अनुभव साज़ा किया था मुझे इस बारे में काफे कुछ जानने को मिला कि यहां से मुझे अपने करियों को लेकर क्या प्रोच रखनी है उनसे बात करने में मुझे यह जानने को मिला कि मुझे आगे जाने के लिए कि इन बातों पर ध्यान देना है और कि इन चीजों को नजर अंदास करना है तो दोस्तों ये थे यश धुल जो कह रहे हैं कि मुझे 18 महीने के अंदर टीम इंडिया को रिप्रेजेंट करना है लेकिन अगर वो ऐसा नहीं कर पाती है तो वे तब तक महनत करती रहेंगे जब तक वे इस लक्ष को आसिल न कर ले कर ये शधुल के इस जस्वे को लेकर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट सेक्शन में जबूर बताईएगा और स्पोर्ट सो जुड़ी हुई ऐसे ही तमाब अपडेट्स के लिए देखते हैं ये डिनपी स्पोर्ट्स